हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की हमारी क्लास जियोग्राफी यानी कि भूगोल की होने वाली है और आज की क्लास में हम जियोग्राफी के टॉप 51 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यदि आप भी आर्मी की तैयारी करते हैं तो इन इक्यावन प्रश्नों के आंसर आप सभी को पता होने चाहिए। आज की क्लास में हमने इजी लेवल, मीडियम लेवल और हार्ड लेवल तीनों ही मिक्स किया है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम का लेवल थोड़ा सा बढ़ चुका है, इसलिए आपको अपना लेवल थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए और आपका बेसिक जो है वो भी क्लियर होना चाहिए। तो मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। आप सभी को कंप्लीट टेस्ट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या इक्यावन है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 40 क्वेश्चन ठीक करने का। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से सभी को आंसर देना है और ये सभी प्रश्न सेलेक्टेड हैं, विभिन्न परीक्षाओं में बार-बार पूछे जा चुके हैं। सूर्य की बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? What is the exosphere layer of the sun? बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? वर्णमंडल, प्रकाशमंडल, किरीट या फिर स्थलमंडल। तो आंसर मैच करेंगे। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। मेरे से पहले आपको जवाब देना है, आपको आंसर के लिए ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है जी आपके सामने, जल्दी से आंसर दीजिएगा। भारत के पूर्व और पश्चिम छोरों में समय का अंतर कितना है? What is the time difference between east and west corner of India? तो आंसर मैच करेंगे। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है दो घंटे, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और अगर डिग्री में बात करें तो 30 डिग्री देशांतर, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने थर्ड है, आंसर दीजिएगा। किस क्षेत्र में अधिकांश मौसमी गतिविधियां होती हैं? आयन मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल या फिर बहिर्मंडल। अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां कहाँ होती हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी क्षोभ मंडल। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। आंसर मेरे साथ मैच करना है, पूरे इक्यावन प्रश्न लगातार डिस्कस करने वाले हैं। शैल का कायांतरण निम्न में से किस में होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ग्रेफाइट, नाइस, मार्बल या फिर स्लेट। शैल का कायांतरण निम्न में से किस में होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा, स्लेट। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर फाइव है जी आपके सामने, डोलोमाइट है एक अवसादी शैल, आग्नेय शैल, कायांतरित शैल या इनमें से कोई नहीं।
डोलोमाइट आपको पता होना चाहिए कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों का ही अयस्क है। अब ये अयस्क है तो यानी कि धरती के नीचे से प्राप्त होने वाली चीज़ें हैं, तो ये क्या है, एक अवसादी शैल है। आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स डिस्कस करते हैं, आपके सामने है स्क्रीन पर। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। Very very important, is a there source of energy in the ecosystem. सूर्य, हरे पौधे, प्रकाश संश्लेषण में पैदा होने वाली शर्करा या फिर एटीपी। बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सूर्य। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत होता है सूर्य, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है जी आपके सामने, पंचशीर घाटी कहाँ अवस्थित है? सभी का आंसर सही आना चाहिए इस प्रश्न का। सीरिया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, सिंगापुर। तो अफगानिस्तान में पंचशीर घाटी स्थित है, आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है जी आपके सामने, निम्न में से किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? किस भारतीय तटराज्य की रेखा सबसे लंबी है? तो यहाँ पे आपसे कंफ्यूजन हो सकता है एग्जाम में भी, और ये वाला प्रश्न आपके एसएससी में पूछा गया था बहुत पहले और कई बार रिपीट हुआ है। आप सभी को गुजरात मालूम है, गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी है। अब आपको पता है आपका एग्जाम थोड़ा सा डीपली आ रहा है, तो आपको सेकंड लार्जेस्ट भी पता होना चाहिए किसकी रेखा दूसरे नंबर पे सबसे लंबी है, तो आंध्र प्रदेश की। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे आंसर ए होगा आंध्र प्रदेश। सभी को क्लियर हुआ? सबसे छोटी किसकी है? तो गोवा की है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने नाइन है, आंसर देंगे। हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आज नहीं तो कल आपके Army exam में पूछा जाएगा ही जाएगा। Which ocean existed in place of Himalayas? Himalaya के स्थान पर कौन सा सागर था? तो टेथिस सागर था। ऑप्शन डी का सभी ने करेक्ट आंसर दिया है। आंसर मैच करते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने जल्दी से डिस्कस करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना रास्ता बदलने के लिए प्रसिद्ध है? नर्मदा नदी, कोसी नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, दामोदर नदी। सभी को आंसर सही देना है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा। कोसी नदी अपना रास्ता बदलने के लिए प्रसिद्ध है। कोसी नदी को बिहार का शोक बोलते हैं, बिहार का शोक। ब्रह्मपुत्र नदी को असम का शोक बोलते हैं, असम का शोक। दामोदर नदी को बोलते हैं बंगाल का शोक। ऑप्शन बंगाल का शोक दामोदर नदी। क्वेश्चन नंबर इलेवन है जी आपके सामने, सांबर झील कहाँ स्थित है? तो ये तो आसान प्रश्न है, ये तो गलत किसी का नहीं होगा। Where is Sambhar lake located? Option आपका डी करेक्ट आंसर होगा, राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत की गंडक नाम की नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? और इस टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। जैसे पिछली बार पूछा गया था गंगा नदी को चाइना में क्या बोलते हैं, तिब्बत में क्या बोला जाता है, इस टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो भारत गंडक नाम की नदी है, उसको नेपाल में बोला जाता है नारायणी नदी। ऑप्शन आपका सी आंसर होगा। और इसको शालीग्रामी नदी भी बोला जाता है। क्या सभी का क्लियर हुआ? चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह डिस्कस करेंगे आपके सामने। निम्नलिखित में से दो राज्य कौन से हैं जिनमें लौटते हुए मानसून के दौरान प्रायः चक्रवात आते हैं? अट्ठाईस फैब को आपके ट्रेडमैन में पूछा गया प्रश्न, कौन से दो राज्य हैं जिनमें लौटते हुए मानसून के दौरान चक्रवात आते हैं? तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने, निम्न में से किस राज्य में सबसे ज्यादा चाय के बागान हैं? आसान सा प्रश्न है, असम, बिहार, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश। जल्दी से आंसर दीजिएगा। तो राइट आंसर होगा यहाँ पे असम, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। असम में सबसे अधिक चाय का उत्पादन होता है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने पंद्रह, पंद्रह आंसर देंगे। सिंपल सा प्रश्न है, खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? एल्यूमिनियम, उर्वरक, तांबा या फिर सोना? Khetri, what is Khetri famous for? Option C correct answer होगा, तांबे के लिए प्रसिद्ध है और राजस्थान में खान है। क्वेश्चन नंबर सोलह है आपके सामने, आंसर दीजिएगा। कुकी जनजाति निम्न में से किस प्रदेश के वासी हैं? जनजातियों से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आप पूछे जाने लगे हैं, अच्छे से रट कर जाना प्रश्न, जनजाति वाला टॉपिक आपका क्लियर होना चाहिए। अगर मैं नहीं करवा पाया तो आपका फर्ज बनता है आप अपने आप क्लियर करें, सेल्फ स्टडी करें। कुकी जनजाति पाई जाती है मणिपुर में, ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। और देखिएगा, आप सभी को बता दूं कि जो हमारी क्लासेज है इनको आप सिर्फ एक हेल्प और प्रैक्टिस के रूप में लिया करो, राइट। आपको अभी भी अपनी बुक पर डिपेंड रहना है, जितनी आप सेल्फ स्टडी करोगे उतना आप सिलेक्शन के नज़दीक जाओगे। हमारी क्लासेस से क्या होता है कि आपको एक जगह, एक ही जगह पे सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो इसको एक हेल्प के रूप में लिया करो, एक प्रैक्टिस के रूप में लिया करो। हंड्रेड परसेंट कहीं पर भी डिपेंड नहीं होना है, हंड्रेड परसेंट आपको अपने खुद पर डिपेंड होना है, अपनी बुक्स पे, अपनी सेल्फ स्टडी पे। सभी को क्लियर हुआ? क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर देंगे, केबुल लामजाओ जो विश्व का एक अकेला तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, ये कहाँ पर है? मणिपुर, मिजोरम, असम या फिर मेघालय?
तो कहाँ पर है? मणिपुर में स्थित है जी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने, भारत में सबसे छोटा दिन कब होता है? यदि आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। यदि आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी कर रहा है तो उसे हमारा ये सेशन ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारी क्लासेस आप सभी के लिए हेल्पफुल है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। भारत में सबसे छोटा दिन होता है 22 दिसंबर को, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। और कई जगह आपको 21 दिसंबर भी देखने को मिलेगा, तो 21 दिसंबर और 22 दिसंबर दोनों ही आपके करेक्ट आंसर हैं। ऑप्शन में आपको कोई एक ही ऑप्शन दिया जाएगा, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 है जी आपके सामने, नॉर्मंडी बीच कहाँ स्थित है? Where is a Normandy beach located? France, Netherland, Spain या फिर बेल्जियम? जल्दी से आंसर दीजिएगा, नॉर्मंडी बीच कहाँ पर स्थित है? Right answer option A correct answer होगा, फ्रांस में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 20 है और very very important question, land of the pagoda किसे कहते हैं? शायद आपके एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है। Who is called the land of the golden pagoda? Myanmar, China, Japan या फिर उत्तर Korea? Land of the golden pagoda के नाम से म्यांमार को जाना जाता है। आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं, जल्दी से आंसर दीजिएगा। उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लग रहा होगा। थारू जनजाति पाई जाती है, एक और जनजाति से क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हार्ड है क्योंकि मैंने इसके अंदर आपको स्टेट नहीं बताई, इसके अंदर मैंने उसके इलाके बताए हैं। तो तराई प्रदेश में, पश्चिमी घाट में, छोटा नागपुर के पठार में, अरावली की पहाड़ियों में थारू जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? तो ध्यान रखिएगा, अगर आपके एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आया तो सेम यही ऑप्शन एग्जाम में दिए जाएंगे। ये वाला क्वेश्चन आपके रेलवे और एसएससी दोनों में रिपीटेड है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर होगा, तराई प्रदेश में थारू जनजाति पाई जाती है। ओके, क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Which one of the following is not a natural port of India? Kandla बंदरगाह, चेन्नई बंदरगाह, पारादीप बंदरगाह या फिर मुंबई बंदरगाह। तो इनमें से कौन सा भारत का एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा, चेन्नई बंदरगाह एक कृत्रिम बंदरगाह है।
ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 23 डिस्कस करते हैं जल्दी से। भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? बिल्कुल आसान सा प्रश्न। उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश या फिर Bihar. Which state of the is called the sugar bowl? Option A correct answer होगा, उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है। अब एक प्रश्न आपको मैं होमवर्क के लिए देना चाहूँगा, सेशन को कंप्लीट होने के बाद आंसर देना है। किसे चावल का कटोरा, या फिर ये ध्यान रखिए किसे, किस भारतीय राज्य को धान का कटोरा कहते हैं? धान का कटोरा किस भारतीय राज्य को बोला जाता है? आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है जी आपके सामने, निम्न में से किसको भूरा कोयला कहा जाता है? Which of the following is called brown coal? Anthracite, bituminous, lignite या इनमें से कोई नहीं। भूरा कोयला किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा, लिग्नाइट कोयला को भूरा कोयला कहा जाता है। जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया है उनका करेक्ट है। बिटुमिनस कोयले को बोलते हैं सामान्य स्तर का कोयला, सामान्य स्तर का कोयला। और एंथ्रासाइट क्या है? सबसे शुद्ध कोयला, सबसे उच्च कोटि का कोयला माना जाता है। सबसे उच्च कोटि का कोयला एंथ्रासाइट, क्योंकि इसके अंदर कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है 25, जल्दी से आंसर देना है। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं Chhattisgarh, Jharkhand, Madhya Pradesh, Odisha. Most coal reserves are found in India. Bharat में सर्वाधिक कोयला भंडार कहां पर पाए जाते हैं? तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा, झारखंड। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? What is the main source of energy in India? तापीय, जल विद्युत, सौर ऊर्जा या फिर आणविक ऊर्जा। भारत में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है तापीय ऊर्जा, उनका करेक्ट आंसर होगा। ये ध्यान रखिएगा, थर्मल पावर जो है वो भारत में मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है। क्वेश्चन नंबर 27 है आपके सामने, निम्न में से कौन सी भारत में रबी की फसल नहीं है? Which of the following is not a rabi crop in India? गेहूं, जौ, जूट या फिर राई। जल्दी से आंसर दीजिएगा, आंसर के लिए ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। तो इसमें भारत में रबी की फसल कौन सी नहीं है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, जूट। जूट क्या है? यह एक खरीफ की फसल है और आपको जितनी भी खरीफ की फसल हैं और रबी की फसलें हैं सभी आपको अच्छे से याद होनी चाहिए।
क्वेश्चन नंबर 28 है जी आपके सामने, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। The expansion of black soil is found in Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat या फिर उपरोक्त सभी। अब यहाँ पर उपरोक्त सभी आया है तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। उपरोक्त सभी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात तीनों में ही काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। सबसे अधिक पाया जाता है महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर 29 है जी, नल सरोवर पक्षी अभयारण्य किस राज्य में है? Nal Sarovar bird sanctuary is in which state? Maharashtra, Rajasthan, Gujarat या फिर उड़ीसा। तो आंसर मैच कीजिएगा। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। गुजरात में नल सरोवर पक्षी अभयारण्य स्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने है, आंसर जल्दी से दीजिएगा। जवाहर सागर, राणा सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर निर्मित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी, और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आई थिंक पूछा जा चुका है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय चंबल नदी पर स्थित है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? चलिए आंसर मैच करते जाना है। लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना है आपको कि आपका स्कोर कितना हुआ है। कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर नहीं बसा है? ध्यान रखिएगा, गंगा नदी के तट पर नहीं बसा है। Which city is not situated on the banks of river Ganges? तो राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन डी आपका दिल्ली। दिल्ली शहर जो है यह यमुना नदी के किनारे बसा है, गंगा नदी के तट पर नहीं बसा है। तो जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? कावेरी नदी, नर्मदा नदी, गंगा नदी या फिर यमुना नदी। और इससे रिलेटेड भी आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो आपको अरब सागर में गिरने वाली नदियां और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां आपको मालूम होनी चाहिए। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। जितने टॉपिक पूछे गए हैं उन्हीं टॉपिक से प्रश्न ले रहा हूं और ये टॉपिक आपको पूरे पूरे कवर भी होने चाहिए। यदि मैं कवर नहीं करवा पाया तो आपका फ़र्ज़ है आप सेल्फ स्टडी करें और इन्हें कवर करें। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो है यह कहाँ पे है? अरब सागर में गिरती है। आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी का क्लियर हुआ? क्वेश्चन नंबर तैंतीस है जी आपके सामने आंसर देना है। गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। गुरु शिखर क्या है? अरावली पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी है। और अरावली पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं? राजस्थान में है। तो आंसर क्या होगा आपका? Rajasthan, option A correct answer होगा।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है जी आपके सामने, भारत के भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? भारत का भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने है। यदि आपको समय चाहिए तो सेशन को रोक लीजिएगा आप एक दो मिनट के लिए अपनी सुविधा के अनुसार। राइट आंसर होगा इसका option B, survey of India, भारतीय सर्वेक्षण। भारत के भौगोलिक मानचित्र तैयार करता है भारतीय सर्वेक्षण, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है जी आपके सामने, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? क्या ये वाला प्रश्न भी किसी का गलत होगा? मेरे हिसाब से ये प्रश्न सभी विद्यार्थी सही करेंगे। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है और आपको ये आठों राज्य मालूम होने चाहिए कि कौन से राज्य से कर्क रेखा गुजरती है, क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि इनमें से किस राज्य में कर्क रेखा नहीं गुजरती, तब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आपको क्या आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है थर्टी सिक्स, आंसर दीजिएगा। निम्नलिखित में से किसे पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है? टोक्यो, शंघाई, ओसाका या फिर Hiroshima. Which of the following is called Manchester of the East? Answer क्या करोगे? सभी को आंसर करना है ऑप्शन सी ओसाका। जापान का ओसाका शहर पूर्व का मैनचेस्टर कहलाता है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने थर्टी सेवन, कौन सा देश प्यासी भूमि का देश कहलाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी। Which country is called a country of thirsty land? मिस्र, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या फिर अमेरिका? आंसर दीजिएगा। क्या आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने थर्टी एट, आंसर सभी को करना है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। जो ऊर्जा पृथ्वी की सतह के नीचे संचित ऊर्जा को काम में ला सकती है उसे क्या कहा जाता है? जो पृथ्वी के नीचे ऊर्जा संचित होती है उसे काम में ला सकने वाली ऊर्जा को क्या बोला जाता है? तो भूतापीय ऊर्जा, जियोथर्मल एनर्जी। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न आपको भले ही देखने में कठिन लग रहा है, परंतु जब आप इनके ऑप्शन को आपस में रिलेट करेंगे तब आप आसानी से आंसर को फाउंड आउट कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है थर्टी नाइन, विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? Largest producer of silver in the world, Canada, Peru, Mexico या फिर चाइना? क्या आंसर करोगे? ऑप्शन सी आंसर करना है, मैक्सिको। मैक्सिको जो है चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक है पूरे विश्व भर में।
क्वेश्चन नंबर आपके सामने है 40, आंसर देना है विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश पूरे विश्व भर में थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया या फिर भारत। आंसर कीजिएगा which country is the largest producer of natural rubber in the world. Option A correct answer होगा थाईलैंड। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका करेक्ट है। और रबड़ का भारत में सर्वाधिक उत्पादन होता है केरल में, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 41 है जी आपके सामने, आंसर देंगे लंदन किस नदी के किनारे स्थित है। बार बार आपके एग्जाम में रिपीट हुआ प्रश्न। तो नदी किनारे बसे नगर आपको मैं पूरा टॉपिक करवा चुका हूं, कर लीजिएगा अपने आप। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, थेम्स नदी के किनारे लंदन स्थित है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 42 है जी, किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहते हैं? एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका। जल्दी से आंसर दीजिएगा, किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहते हैं? तो आंसर मैच करेंगे। क्या आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? अफ्रीका। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है ना, उनका उत्तर बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर 43 पर चलते हैं, ओनली 7 क्वेश्चंस लेफ्ट। दक्षिण गंगोत्री स्थित है, दक्षिण Gangotri is located Uttarakhand, Arctic, Himalaya या फिर अंटार्कटिका। और देखिएगा बहुत सारे प्रश्न जो आपके 28 मार्च को आए थे वो आपके 10वीं की NCERT में भी क्वेश्चन देखे गए हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि 10वीं की NCERT के आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी और साइंस कंप्लीट करवा दूं। कंप्लीट नहीं भी हो पाएगा तो कुछ प्रश्न इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड जरूर कोशिश करूंगा आपको करवा सकूं। दक्षिण गंगोत्री कहां पर स्थित है? तो ये आकर अंटार्कटिका में स्थित है। क्या आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? अंटार्कटिका बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 44 डिस्कस करेंगे आपके सामने, पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष में हुआ था? In which year was the Panama canal constructed? 1869, 1951, 1914, 1956। तो राइट आंसर होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन सी, 1914 में हुआ था। पनामा नहर क्या है? प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है 45, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस सबसे बड़ी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर, अरब सागर, सुपीरियर झील, बैकाल झील।
तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा कैस्पियन सागर निम्नलिखित में से विश्व की सबसे बड़ी झील है। सुपीरियर झील क्या है? मीठे जल की सबसे बड़ी झील है। बैकाल झील क्या है? विश्व की सबसे गहरी झील है। ये सभी आपको पता होनी चाहिए चीजें। क्वेश्चन नंबर 46 पे चलेंगे, आपके सामने है ग्रीनविच रेखा से क्या तात्पर्य है? ग्रीनविच रेखा कहाँ पाई जाती है? यूके में पाई जाती है। पहला प्रश्न तो आपका ये बनता है। और दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज आपको मालूम होना चाहिए ग्रीनविच रेखा क्या है। यहाँ पर जीरो डिग्री देशांतर आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, जीरो डिग्री देशांतर। क्वेश्चन नंबर 47 डिस्कस करेंगे, किस ग्रह को सौंदर्य का देवता कहा जाता है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। Which planet is called the god of beauty? Option B आपका करेक्ट आंसर होगा शुक्र। शुक्र को सौंदर्य का देवता कहा जाता है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है। ये सारी चीजें मालूम होने चाहिए। सबसे चमकीला ग्रह। क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने है जी, निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? ये क्वेश्चन पहले मैं करवा चुका हूं आपको। चंद्रमा, शुक्र, पृथ्वी, सूर्य। तो देखिएगा चंद्रमा क्या है? एक उपग्रह है, राइट। शुक्र और पृथ्वी क्या है? यह ग्रह है। और सूर्य जो है यह क्या है? स्टार की कैटेगरी में आता है, तारों की कैटेगरी में आता है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 49 है जी आपके सामने, सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? What is the approximate temperature of the solar surface? और देखो इसका जो पीडीएफ है पूरे के पूरे इक्यावन प्रश्नों का आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा। यदि आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, ज्वाइन कीजिएगा। और अगर लिंक से ज्वाइन नहीं होता तो टेलीग्राम पे सर्च करेंगे shubham E classes. आप चाहे तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सौर पृष्ठ पर लगभग तापमान होता है 6000 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 50 है आपके सामने, झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? उत्तर पूर्व भारत, दक्षिण पश्चिम भारत, दक्षिण पूर्व भारत या फिर उत्तर भारत। तो झूम जो खेती है ये की जाती है नॉर्थ ईस्ट इंडिया यानी कि उत्तर पूर्व भारत में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और क्वेश्चन नंबर 51 है जी आज का हमारा अंतिम प्रश्न। सेशन बताइएगा आपको कैसा लगा, आपको हमारी क्लास कैसी लगती है।
अपना स्कोर लास्ट में ज़रूर कमेंट करेंगे। कार्डेमम पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित है? कार्डेमम से क्या अभिप्राय है? इलायची आप सभी को पता होना चाहिए, इलायची की पहाड़ियाँ भी पूछ सकता है आपसे। तो कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा, केरल। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो दोस्तों यही था आपका टॉप इक्यावन प्रश्नों का सेशन। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगा होगा। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, लाइक शेयर भी जरूर करेंगे अगर आपको लगता है हमारी क्लासेस आपके लिए हेल्पफुल है, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपका स्कोर आज का कितना है, आपको हमारा सेशन कैसा लगा। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।